अभी I want you to share in the comment section के आपने कौन सी डेट को कहां पर exam दिया और आपका result अभी तक नहीं आया है so that you can club up with all those students जिनका result अभी तक declared नहीं हुआ है so that you should have the some kind of assurance that it's not just you there are other people who are suffering the same और यहां पर आप एकठे होकर अगर किसानों की तरह धर्ना लगाना चाहें इसके भारे में भी सोचें क्योंकि एक comment section में किसी student ने यह share किया है कि IDP office के बार जाई हो और धर्ना लगाई है इससे क्या होगा क्या नहीं होगा मैं कुछ जादा comment नहीं करूँगा लेकिन अभी इस वीडियो को पूरा देखे क्योंकि इसमें मेरे पास स्थाप के लिए है बहुत important अब तीन cases आपके साथ ऐसा क्या हुआ होगा यह आप खुछ सोचिए लेकिन अभी आप कर क्या सकते हैं कितना टाइम लग सकता हैं यह बहुत सारे student question put करते हैं कि कितना टाइम लग जाएगा अगर मेरा एक बार result declare नहीं होता है या detain कर लेते हैं तो कितने टाइम बार result आएगा Hi friends, how are you doing today? क्या आपका भी आइल्स का result declare नहीं हुआ है? If yes, then watch this video till the end as I have something very important to share with you. Well guys, 25th August का lately result declare हुआ लेकिन बहुत बहुत सारे messages in comment section में और मुझे WhatsApp पर आ रहे हैं that my result is detain, I didn't get my result, what is the reason? कुछ बहुत सारे important और logical बाते में इस वीडियो में आपके साथ share करने जा रहा हूँ Please, video skip मत कीजेगा and definitely share it with your other friends as well और अभी तक अगर ये channel subscribe नहीं किया है तो press the bell button and the subscription button and share it with your other friends as well If I take the example of this test only, lots of students have complained that they didn't get their result in time क्योंकि उनके बहुत सारे friends का result to declare हो गया लेकिन उनका नहीं हुआ ये पहली बात नहीं हुआ, ऐसे हमेशा ही होता है अब इसके क्या-क्या reason होते हैं और आप इसमें क्या-क्या कर सकते हैं यह मैं कहूं कि आप नहीं देख पा रहे हैं क्योंकि technical issue है कि आपका result वेबसाइट पर in time upload नहीं हुआ है number two reason, the result is gone for quality check that means आपका जो score आया, आपका exam जो है उसे quality check के लिए रख लिया गया है और ये quality check इसलिए to ensure के जहां पर भी आपने exam दिया वह वहाँ पर सभी parameters का अच्छे से दियान रखा गया सही डंग से वहाँ पर exam हुआ है और quality check means के आपको scoring भी इच्छे डंग से दी गया है और अब तीसरा reason के आपका result क्यों नहीं declare हुआ है क्योंकि अब तो PC चला गया है I'd be the test conducting body को लग रहा है के आपने fair means के साथ ये exam नहीं दिया है कुछ ना कुछ आपने गड़बर during the exam की है आप से कुछ ऐसी electronic device या कुछ ऐसा पाया गया है जिसकी वज़े से उन्हें आप पे शक है के ये आपका result जो है वो आपकी काबियत को नहीं दरसाता that means अब तीन cases आपके साथ ऐसा क्या हुआ होगा ये आप खुछ सोचिए लेकिन अब ये आप कर क्या सकते है पहली चीज़ IDP का toll free number all time available है Google पे लिखे IDP toll free number या यहाँ पर मैं शायद आपके लिए flash भी कर रहा हूँ इसे जब मर्जी contact कीज़े working hours में और उनसे पूछे के मेरा result क्यों नहीं आया they will be in the position to reply that और किसी को भी पूछने का कोई benefit नहीं है sir मेरे से पूछ कर कुछ भी नहीं होगा किसी और से भी पूछ कर कुछ नहीं होगा किसी को नहीं पता है क्या reason है दूसरा आप IDP को directly email कर सकते हैं उनका कस्मर के email IDP आपको IDP की साइपे मिल जाएगा और वहाँ पर आप email करके भी पूछ सकते हैं इतना time लग सकते हैं यह बहुत सारे student question पूछ करते हैं कि कितना time लग जाएगा अगर मेरा एक बार result नहीं होता है यह डिटें कर लेते हैं इतना time बार result आएगा तो प्रेक्टिस online for your ALS preparation contact us today we have a wide range of online programs that you can choose from and that would ensure your success in the ALS exam in your next attempt वेल गाइज यहाँ पर ऐसी कोई भी time limit नहीं है आपको अगर एक email आया है कि आपका quality check के लिए गया है तो शायद उसमे reference भी रहता है के in week time या 10 days time में हम आपको update देंगे देंगे तो अच्छी बात है नहीं है तो that means आपको और wait करना पड़ेगा इसके बाद आपको शायद फिर से आप अगर उनसे interact continuously करते रहेंगे बार बार email कीजेगा आप phone करने का कुछ जादा benefit नहीं होता यहां पर acknowledgement मिलती है एक proper communication channel होता है जब आप email करते हैं तो पता चलता रहता है कि आपने कितनी बार contact किया उन्होंने आपको कितनी बार apply किया अब कुछ student के साथ ऐसा हो जाता है they say कि हमें आपकी work efficiency पर शक है and we want you to produce your work तो उनको कुछ examination के बारे में लिखने के लिए कहते हैं तो यहां पर exam experience के related आपके mind में जो भी है आप लिखके और उन्हें बताएए so that it justifies कि आप ने ही exam दिया था and you are well aware कि क्या क्या हुआ था अगर ऐसा आपके साथ कुछ नहीं होता है और फिर भी वो यही कहते हैं के आपका result अभी detained है हम आपको quality check के बात में बताएंगे you have nothing else to do but wait haa continuously आप email उनको करना चाहें तो कर सकते हैं उनकी मर्जी है reply करे या ना करे and finally अगर तो वो decision लेते हैं के आपने ऐसा कुछ नहीं किया तो आपका result declare होगा आपको inform किया जाएगा in case अगर आप आप आए जाते हैं culprit that you have certainly done something wrong during the examination then the consequences can be really devastating and it can be up to two year ban you would be barred for two years from taking else exam और ऐसा अगर आपके साथ होता है दुबारा exam मत दीजेगा एक और चीज़ अगर आपका result detain कर लिया गया है quality check के लिया गया है आप wait नहीं कर सकते आप जाते हैं कि मैं दुबारा exam दे दू इस case में भी आपका loss हो सकता है क्योंकि अगर पहला test अगर वो identify करते हैं कि आपने कुछ गलत इस्तेमाल किया है और आपको two years के लिए bar किया जा रहा है तो आपका next test जो है ना दो उसकी fee refund होगी ना ही next test का result आएगा और इस case में आपके बाद सिर्फ एक option बनता है and that is PTA I hope I shared each and every information that was required later to this aspect of the IELTS exam Hi everyone, my name is Harvinder Singh and I belong to Mogha Punjab Actually recently I was thinking of preparing for my IELTS and I joined YDF I am very happy to let you know that I have achieved my design band score and I would like to thank Mr. Ramdeep Singh and the rest of the coaching staff as just because of their exceptional teaching skills I got my design band score and I must say you must join YDF if you are looking for the best IELTS coaching institute Thank you very much